Hello friends, welcome back to my channel. तो आज मैं बनाने जा रही हूँ kadha, जो सर्दियों में हमारे लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। बदलते मौसम में सर्दी में अक्सर हमें गले दर्द, जुकाम और खांसी की दिक्कत आती है, तो उसके लिए ये बहुत ही फ़ायदेमंद है। ये घर का बना kadha आप ज़रूर ट्राई कीजिए। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिए। चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसको बनाने के लिए सबसे पहले हम पैन में तीन गिलास के करीब पानी डाल देंगे। तो पानी यहाँ पे मैंने तीन गिलास इसमें डाल दिए। तो पानी को हम हल्का सा गर्म होने देंगे और इसमें अब हम डाल देंगे चार से पाँच तुलसी की पत्तियाँ। तुलसी हमारे लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है सर्दी में। दो इसमें हम लौंग डाल देंगे और सात से आठ इसमें हम काली मिर्ची डाल देंगे। ये साबुत काली मिर्ची है जो मैं इसमें डाल रही हूँ। और यहाँ पे मैं डाल रही हूँ तीन से चार पीसेस गिलोय के, जो हमें आसानी से मिल जाते हैं। और साथ ही इसमें हम डाल देंगे दो क्रश की हुई बड़ी इलायची और साथ ही इसमें हम तीन से चार पीसेस अदरक के डाल देंगे, जिसको मैंने क्रश कर लिया है। और इसमें हम अच्छी तरह से बॉयल आने देंगे। बीस से पच्चीस मिनट तक इसको हम इस तरह से बॉयल आने देंगे। जितने ज़्यादा इसमें बॉयल आएंगे, सभी चीज़ों का असर उतना ही ज़्यादा निकलेगा। सर्दी के मौसम में और बदलते मौसम में ये kadha सबको ज़रूर पीना चाहिए, क्योंकि ये हमारे लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। बच्चों को आप तीन से चार चम्मच सोते समय रात में दूध में डालकर ज़रूर दें, बहुत ही असर करता है ये kadha. तो ये लीजिए, बॉयल अच्छी तरह से आ चुके हैं। तो गैस का फ्लेम यहाँ पे हम बंद कर देंगे और इसको हम छन्नी में छान कर गिलास में निकाल लेंगे। तो kadha हमारा बनकर तैयार हो चुका है, बहुत ही फ़ायदेमंद है ये kadha. तो इसमें अब हम एक चम्मच के करीब शहद डाल देंगे। तो चीनी वगैरह इसमें हम कुछ भी नहीं डालेंगे। तो ये लीजिए, हमारा kadha बनकर तैयार हो चुका है। तो आप भी कीजिए ट्राई। तो दोस्तों, होप करती हूँ आपको मेरी वीडियो अच्छी लगेगी। अच्छी लगे वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना मत भूलिए। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में।